आज हम एक नया टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं। उस टॉपिक को स्टार्ट है प्रोबेबिलिटी का ही। उससे पहले हमें पता होना चाहिए random variable क्या होता है। जनरली random variable को ना हम एक्स से रिप्रेजेंट करते हैं, एक्स, कोई और लेटर भी यूज कर सकते हैं बट जनरली एक्स से रिप्रेजेंट किया जाता है। कोई भी रियल वैल्यूड फंक्शन, ध्यान रखना, कोई भी रियल वैल्यूड फंक्शन जिसकी डोमेन जो है सैंपल स्पेस होती है। A random variable is a real valued function whose domain is a sample space. अब ये बात क्लियर नहीं हुई होगी, दो एग्जाम्पल देखते हैं, उससे क्लियर हो जाएगी। देखो पहला एग्जाम्पल लिया, let us consider an experiment of tossing two coins in succession. दो कॉइन टॉस करने, अगर दो कॉइन टॉस करें तो क्या क्या केस बनेंगे? चार केस बनेंगे, ठीक है, यही चार केस बनेंगे। दोनों हेड हो सकते हैं, head tail tail head tail tail. इन्होंने क्या कह रखा है, X denote the number of head. अब नंबर ऑफ हेड को डिनोट कर रहा है तो एक्स की वैल्यू क्या क्या हो सकती है? अगर ये वाला एक्सपेरिमेंट आता है, दोनों हेड आते हैं, तो इसमें क्या हो गया, नंबर ऑफ हेड क्या हो गया, टू। देखो एक्स इस एक्सपेरिमेंट में, मतलब इस वाले पर्टिकुलर केस में नंबर ऑफ हेड कितने, दो। और अगर हम इसकी बात करें तो कितना जाएगा, वन, नंबर ऑफ हेड एक। और अगर हम इसकी बात करें तो इसमें नंबर ऑफ हेड कितना है, एक। लेकिन अगर हम इसकी बात करें तो इसमें नंबर ऑफ हेड कितना, जीरो। तो एक्स की वैल्यू यहाँ क्या क्या हो सकती है, जीरो हो सकती है, वन हो सकती है, टू, जीरो वन टू। अब देखो क्या ये जो ये हमने लिखा था रियल वैल्यूड फंक्शन, ये रियल वैल्यूज हैं, बिल्कुल हैं। Whose domain is a sample space, इसकी जो डोमेन है मतलब एक्स जो आ रहा है वो कहाँ से आ रहा है, सैंपल स्पेस से तो आ रहा है भाई। दो हेड थे, एक हेड था और जीरो हेड था, आया ना। तो एक्स क्या है, क्लियर हुआ ही। एक और एक्सपेरिमेंट देख, a player plays a game of tossing a coin thrice, तीन बार कॉइन टॉस करना, तो कितने केस बनेंगे, आठ। पहले वही लिख लेते हैं, चार हेड लिख लें पहले, फिर चार टेल लिख लेते हैं। अब दो हेड, फिर दो टेल, फिर दो हेड, दो tail, head tail, head tail, head tail, सारे आठ केसेस आ गए। A person plays a game of tossing a coin thrice, इतना हमने कर लिया। For each head he gain rupees two, head के लिए उसे दो रुपये मिल रहे हैं। But for each tail he has to give rupees one point five zero to the organiser. अगर टेल आएगा तो minus one point five zero organiser को देने पड़ेगा, प्लस उसे मिल रहे माइनस उसके पास से जा रहे। Let X denote the amount, X किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, अमाउंट गेन्ड। अब देखो अगर दो तीन हेड आते हैं तो तीन हेड है तो उसे कितने रुपए मिलेंगे, थ्री इंटू प्लस टू यानी कि छः रुपये। तो एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, प्लस सिक्स। यहाँ प्लस क्यों लिखा, क्योंकि मिल रहे हैं उसे, ठीक है। अगर दो हेड आते हैं और एक टेल, अब दो हेड एक टेल, ये वाला हो गया, ये वाला भी हो गया, ये वाला भी, सारे एक साथ ही कंसिडर कर लिया हमने। अगर दो हेड है तो दो के हिसाब से उसे प्लस टू रुपीज़ मिल जाएंगे, प्लस एक के हिसाब से उसका माइनस का वन पॉइंट फाइव जीरो चला जाएगा। भाई इन दो के उसे चार रुपये मिलेंगे और इससे एक का डेढ़ रुपये निकल जाएगा, तो प्लस का फोर और माइनस का वन पॉइंट फाइव जीरो कितना हो गया इसमें से, प्लस का टू पॉइंट फाइव जीरो, है ना। और अगर उसके पास ऐसा होता है कि एक हेड आता है और दो टेल आते हैं तो उसे दो रुपये तो मिलेंगे, लेकिन क्या होगा, माइनस का one point five zero into three ये चले जाएंगे, यानी कि प्लस का टू और माइनस का थ्री यानी कि माइनस वन। और अगर उसके पास तीनों टेल आ जाए तो तीनों टेल में क्या होगा, थ्री इंटू माइनस का वन पॉइंट फाइव जीरो, तो कितना हो गया, माइनस का फोर पॉइंट फाइव जीरो। तो एक्स किसको रिप्रेजेंट करता है, अमाउंट गेन और लॉस को। तो एक्स की वैल्यू क्या क्या हो सकती है, प्लस सिक्स हो सकती है एक्स की वैल्यू, उसके बाद प्लस टू पॉइंट फाइव जीरो हो सकती है, माइनस वन हो सकती है और माइनस का फोर पॉइंट फाइव जीरो। तो ये हो गया हमारे पास इस बार रैंडम एक्सपेरिमेंट, जो random variable है एक्स उसकी values plus six plus two point five zero minus one और माइनस का फोर पॉइंट फाइव जीरो। देखो क्या ये रियल वैल्यूड है, बिल्कुल है रियल वैल्यूज, पॉजिटिव भी हो सकती हैं, फ्रैक्शनल भी हो सकती हैं, नेगेटिव भी हो सकती हैं, रियल नंबर्स हैं। उसके बाद ये कहाँ से निकल के आ रही है, सब डोमेन से तो निक-, इसके सैंपल स्पेस से तो निकल के आ रही है, है ना। तो एक्स क्या है अब क्लियर हो गया होगा तुम्हें, एक रियल वैल्यूड फंक्शन है जिसकी वैल्यू हमें कहाँ से मिलेगी, सैंपल स्पेस से ही मिलेगी। और ये एक्स डिफाइन क्या होगा पक्का, जैसे उन्होंने कहा ना x denote the amount gain और लॉस, तो पक्का डिफाइन करेंगे इसी को कि एक्स क्या है, ठीक है।